studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इसमें कोई डाउट नहीं है कि भारत के अंदर जिस तरीके से ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का ग्रोथ हुआ है शायद ही किसी सेक्टर में हुआ होगा। इनफैक्ट ये चीज आप रियल लाइफ में भी महसूस कर सकते हैं। आपने खुद देखा होगा आपके परिवार में गाड़ियां खरीदी जा रही हैं, आपके आस पड़ोस में, आपके दोस्तों में लोग अच्छी गाड़ियां लेना पसंद कर रहे हैं। भारत के अंदर जो नए ब्रांड्स हैं, जो विदेशी ब्रांड्स हैं, भरपूर मात्रा में आ रहे हैं। 1991 के पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन जैसे जैसे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा है, लोगों की ख्वाहिश, इनफैक्ट मैं तो ये देखता हूं कि लोग घर लेने से पहले जो लग्जरी कार्स हैं उसकी तरफ काफी अट्रैक्ट हो रहे हैं। खैर लोगों का अपना चॉइस है, लेकिन क्योंकि ऑटोमोबाइल सेक्टर बढ़ रहा है, सेफ्टी का भी कंसर्न आ जाता है कि क्या जो गाड़ियां बन रही हैं भारत के अंदर, क्या वो सेफ हैं कि नहीं, वो कितनी मजबूत हैं। इनफैक्ट मैं तो पर्सनली ये कहूंगा कि आपको हमेशा कहीं ना कहीं जो क्रैश टेस्ट होता है उसको जरूर ध्यान देना चाहिए। मतलब जो आप गाड़ी खरीद रहे हो वो क्रैश टेस्ट के अंदर कितना स्टार पाया है, क्या वो 1 स्टार है, 2 स्टार है, 4 स्टार है, 5 स्टार है, तो मैक्सिमम 5 स्टार होता है। तो अब देखिए क्या हो रहा है, भारत सरकार अपना खुद का, मतलब भारत का खुद का जो कार क्रैश टेस्ट है वो लॉन्च कर रही है और इसको बोला गया है bharat NCAP. आपने ग्लोबल एनकैप के बारे में सुना होगा, लेकिन भारत के अंदर अब लॉन्च हुआ है bharat NCAP और इसी की वजह से एक हिस्टोरिक स्टेप इसको बताया जा रहा है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा और साथ ही साथ हम डिटेल से एक्सप्लेनेशन देखेंगे, डिफरेंस देखेंगे कि ग्लोबल एनकैप और bharat NCAP इन दोनों में डिफरेंस क्या है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा 23 ऑफ अगस्त से हमारा 3 लाइव UPSC batch pure English में, प्योर हिंदी इंग्लिश बैच, कोई भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा। ध्यान रखिएगा इन सभी बैचेस में आप प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कर सकेंगे, कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, खबर क्या आई है। देखिए जैसा मैं आपको बता रहा था, भारत का अपना खुद का जो कार कैश क्रैश टेस्ट होता है वो यहां पर लॉन्च किया गया और इसको बोला गया है bharat NCAP. इसका फुल फॉर्म क्या है? Bharat new car assessment programme. मतलब कि जो भी गाड़ियां भारत के अंदर बन रही हैं या फिर कोई गाड़ी इंपोर्ट होकर भारत के अंदर आ रही हैं, उनको यहां पर अपना टेस्टिंग कराना होगा। अब देखिए इसमें वॉलंटरी होता है, मतलब ऐसा नहीं कि कोई कंपलसरी कराना ही कराना पड़ेगा, लेकिन ऑब्वियस सी बात है, मान लीजिए अगर आपके पास दो चॉइस हैं, मतलब एक गाड़ी है और दूसरी गाड़ी है, और आपको बोला जाए आप कौन सा खरीदना पसंद करोगे, उसमें फीचर्स वगैरह सब कुछ सेम है, तो ज्यादातर लोग यहां पर देखना पसंद करेंगे कि कौन सी गाड़ी मजबूत है, सेफ है, क्योंकि काफी हाई स्पीड पर आप हाईवे पे चलते हो। तो यहां पर जिसको ज्यादा स्टार मिलता है, जो यहां पर टेस्टिंग कराया होगा, उन लोगों, उस गाड़ी को लोग ज़्यादा पसंद करेंगे। और इसी की वजह से ये जो bharat NCAP है वो बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन जाएगा भारत के अंदर। और ये बेसिकली मैं आपको बता दूं, फर्स्ट ऑफ अक्टूबर, इसी साल फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से लॉन्च हो रहा है और Nitin Gadkari जी ने इसको लॉन्च किया है। और यहां पर मैं आपको ये भी बता दूं कि ये लॉन्च बेसिकली किया गया है ताकि और ज्यादा जो safety standard है मोटर व्हीकल्स के उसको बढ़ाया जा सके up to 3.5 tons in India. देखो, भारत में आपने देखा होगा कि कई प्रकार की गाड़ियां बनती हैं, कोई एक टन होता है, कोई एक टन से नीचे भी होता है, जो बहुत छोटी कार होती हैं, कुछ डेढ़ टन की होती हैं, कोई दो टन, मतलब कि 3.5 टन की जो गाड़ियां हैं उनकी टेस्टिंग भारत में की जा सकेगी। अब ये आप देख सकते हो, Nitin Gadkari जी का कहना है कि अब समय आ चुका है कि हम जो लोगों का जीवन है उसको हाईएस्ट प्रायोरिटी दें, और इसकी वजह से road safety बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन जाता है, क्योंकि हर साल लाखों लोगों का जिंदगी जाती है रोड एक्सीडेंट के अंदर। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो रोड इंजीनियरिंग है वो भी एक बड़ी समस्या है, हमें उसके अंदर भी सुधार करने की आवश्यकता है। जो इंजीनियर्स रोड बनाते हैं हम उनके ऊपर भी काफ़ी फोकस कर रहे हैं ताकि जो सेफर रोड्स हैं उसको बनाया जा सके। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये जो कार क्रैश टेस्टिंग की फैसिलिटी है वो इसकी तरफ एक और बड़ा कदम है। अब इसका significance क्या है, पहले मैं आपको इसका significance बताता हूं, फिर मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। देखो, अभी तक पूरे दुनिया में आप देखोगे तो सिर्फ चार ऐसे देश हैं जो इस तरह का असेसमेंट प्रोवाइड करते हैं। वो कौन से हैं? यूएस, चाइना, जापान और साउथ कोरिया। तो भारत पांचवां देश बन जाएगा जो इस तरह का जो कार क्रैश सेफ्टी प्रोग्राम है वो लेकर आया है। और इसके तहत यहां पर जो, अ, अ, जो इंडियन ऑटो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो अपनी गाड़ियां भारत के अंदर बना रहे हैं, वो as per automotive industry standard 197 वो अपनी कार की टेस्टिंग करा सकेंगे। और इसके साथ साथ आप ये भी समझिए कि मान लीजिए अगर हमारे यहां पर गाड़ियां और सेफर बनेंगी, बेटर बनेंगी, तो उसकी एक्सपोर्ट वर्दीनेस बढ़ जाती है, मतलब कि वो गाड़ी और एक्सपोर्ट भी हम कर सकेंगे। ये भी बड़ी अच्छी चीज होगी जिसकी वजह से भारत को काफी फायदा भी होगा। अब देखिए, यहां पर मैं आपको बताऊं तो bharat NCAP और ग्लोबल एनकैप, इन दोनों में बहुत ज्यादा आपको सिमिलैरिटी देखनी होगी। जैसा ग्लोबल एनकैप है कुछ उसी स्तर पर bharat NCAP भी बनाया गया है, लेकिन ये भारत के नजरिए से बनाया गया है। भारत में जिस तरह का एग्जिस्टिंग कंडीशंस है, रेगुलेशन है, उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और यहां पर बोला गया जा रहा है कि ऑलरेडी 30 कार मॉडल्स ने अप्लाई कर रखा है कि जब ये लॉन्च होगा भारत के अंदर फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से, तो इसकी टेस्टिंग इन 30 गाड़ियों के ऊपर की जाएगी। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। अब सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूं कि ग्लोबल एनकैप होता क्या, मतलब ये है क्या। देखो, दुनिया के अंदर क्या है कि ज्यादातर गाड़ियों की जो टेस्टिंग होती है, उसकी जो रेटिंग दी जाती है, वो ग्लोबल एनकैप के थ्रू ही कराई जाती है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा विश्वसनीय है, वो काफी माना जाता है। और ये बेसिकली कंडक्ट कराया जाता है बाय प्राइवेट कंपनी और इसको फंड किया जाता है by different charities, car companies इसको फंड करती हैं ताकि ये चलता रहे। और ये जो टेस्ट है ग्लोबल एनकैप, ये बेस्ड है ऑन 2013 लैटिन एनकैप प्रोटोकॉल, जो जो लैटिन अमेरिका जो प्रोटोकॉल है उसके हिसाब से ये बनाया गया है। And they cover only a limited range of test. अब इसमें प्रॉब्लम यही हो जाता है कि जो ग्लोबल एनकैप है वो हर गाड़ी की टेस्टिंग नहीं करेगा, वो लिमिटेड रेंज ऑफ गाड़ियों की ही टेस्टिंग करेगा। और यहाँ पर वो अडल्ट सेफ्टी का अलग स्टार देता है और जो चाइल्ड सेफ्टी है, मतलब अब ज-, मान लो कोई गाड़ी है, गाड़ी में ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ अडल्ट पीपल जाते हैं, उसमें बच्चे भी जाते हैं, तो अडल्ट लोगों के लिए वो कार कितनी सेफ है, कितना स्टार होगा, दो स्टार, चार स्टार, पांच स्टार, और जो चिल्ड्रन है उस गाड़ी के अंदर उनको कितना स्टार है सेफ्टी के लिए, वो अलग-अलग यहां पर दिया जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं, भारत का जो एनकैप है, bharat NCAP, वो कंबाइंड प्रोवाइड करेगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन अब यहां पर हम देखते हैं कि जो ग्लोबल एनकैप की टेस्टिंग है उसका मैट्रिक्स क्या है, किस बेसिस के ऊपर होता है। देखो आपने देखा होगा, अगर आपने वीडियोस वगैरह देखा हो, यूट्यूब पर काफी अवेलेबल है, जब भी कोई कार की टेस्टिंग होती है तो इस तरह से गाड़ी को लाया जाता है और उसको तेज स्पीड में क्रैश कराया जाता है सामने वाले ऑब्जेक्ट से। सामने एक ऑब्जेक्ट बना होता है, वो वहां पर गाड़ी से उसको भिड़ाया जाता है और अंदर आपने देखा होगा इस तरह से जो डमी है वो बैठा दिया जाता है इस तरह से आमने और सामने, और यहां पर मार्किंग वगैरह की जाती है कि जब ये गाड़ी भिड़ी तो कौन-कौन से बॉडी पार्ट के ऊपर असर आया, कहां-कहां पर चोट लगी, और उसके हिसाब से रेटिंग होती है। तो बेसिकली मैं अगर आपको बताऊं, जो ग्लोबल एनकैप टेस्ट है वो 64 माइल्स पर आवर के के स्पीड से इसको इस ऑब्जेक्ट से भिड़ाया जाता है। मतलब कि जो स्पीड होती है ना, ये 64 माइल्स की होती है। ये मैं फ्रंट की बात कर रहा हूं क्योंकि अलग-अलग तरीके से यहां पर भिड़ाया जाता है। अगेन ये आप देख सकते हो इसके अंदर कि आगे से गाड़ी आ रही है और यहां पर इसको भिड़ाया जा रहा है। तो इसकी जो स्पीड है गाड़ी की ये होती है लगभग 64 माइल्स। अब 64 माइल्स पर आवर का मतलब हो गया 105 किलोमीटर पर आवर के आसपास, ठीक है, इतने स्पीड से इसको भिड़ाया जाता है। और फिर इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं जो साइड इंपैक्ट है वो भी कराया जाता है। ये आप, आप ये देख रहे हो इस तरह से यहां पर एक चक्का लगा हुआ है और ये ऑब्जेक्ट है, इसको गाड़ी के अंदर इस तरह से तेजी से भिड़ाया जाता है। तो साइड वाला हो गया, एक पोल भी होता है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो हर तरफ से यहां पर टेस्टिंग की जाती है भिड़ाकर कि कैसा परफॉर्म कर रहा है, क्या वो गाड़ी मजबूत है कि नहीं, क्या वो लोगों को अंदर बचा पाएगा कि नहीं, ये सारी चीजों की टेस्टिंग की जाती है। अब मैं आपको भारत एनकैप और ग्लोबल एनकैप का जो डिफरेंस है वो समझाता हूं। सबसे पहले सेफ्टी रेटिंग को लेकर देखो, जो ग्लोबल एनकैप है यहां पर कुछ पॉइंट्स दिए जाते हैं। यहां पर बेसिकली क्या है, टोटल 49 पॉइंट्स होता है, उसमें से आपको कितना पॉइंट मिला उसके बेसिस पर यहां पर होता है कि, अ, आपको कितना स्टार मिलेगा। तो ग्लोबल एनकैप में अगर आपको 5 स्टार की रेटिंग लेनी है तो यहां पर 34 पॉइंट्स आपको कलेक्ट करना होता है। I hope आप समझ पा रहे होंगे। ये मैं आपको अडल्ट की बात कर रहा हूं, अडल्ट पैसेंजर्स के लिए। तो 34 पॉइंट, जिसमें कि 16 पॉइंट फ्रंट क्रैश टेस्ट के लिए और 16 वाला जो साइड वाला इंपैक्ट होता है ना उसके लिए। तो और इसके अलावा 2 पॉइंट यहां पर सीट बेल्ट रिमाइंडर्स के लिए होता है। तो टोटल अगर आपका किसी भी गाड़ी का 34 पॉइंट्स और उससे ज्यादा है तो यहां पर उसको 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग दी जाती है। जहां तक bharat NCAP की बात है तो भारत में ऐसा बोला जा रहा है कि 5 स्टार की अगर आपको रेटिंग लेनी है तो 27 पॉइंट कलेक्ट करना होगा for adult protection and 41 points लेना होगा अगर आप चाइल्ड ऑक्यूपेंट प्रोटेक्शन के लिए 5 स्टार रेटिंग लेना चाहते हो। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो अब इसमें क्या है ना कि bharat NCAP के अंदर आपको अलग-अलग तो दिख रहा है, लेकिन जब एक्चुअल में रेटिंग आएगी ना वो कंबाइंड रेटिंग आएगी। एक्चुअली क्या है कि ग्लोबल एनकैप में क्या होता है, डिफरेंट रेटिंग होता है। अडल्ट पॉपुलेशन के लिए अलग रेटिंग 4-5 जितना भी स्टार, और चाइल्ड प्रोटेक्शन के लिए अलग रेटिंग। लेकिन भारत वाला जो होगा ना bharat NCAP, उसमें कंबाइंड रेटिंग दी जाएगी, ऐसा बताया गया है। अब क्वेश्चन यहां पर यह भी है कि कितने टाइप के क्रैश टेस्टिंग होता है। देखो bharat NCAP में बताया जा रहा है कि it is almost equivalent to global NCAP. यहां पर तीन तरह की टेस्टिंग की जाएगी। तीन तरह की कौन सी, मैंने आपको बता दिया। एक तो फ्रंट से यहां पर, अ, अ, जो है कार को क्रैश कराया जाएगा, और एक तो साइड में क्रैश कराया जाएगा, मैंने अभी आपको दिखाया, यहां पे अभी आपको दिखाया था ना, ये साइड वाला हो गया और ये फ्रंट वाला हो गया। और तीसरा जो है उसको कहा जाता है पोल साइड इंपैक्ट, मतलब कि साइड में एक पोल होता है, ये आप देख सकते हो पोल जैसा होता है, और वो बेसिकली क्रैश कराया जाता है गाड़ी से, और तब देखा जाता है कि गाड़ी के ऊपर क्या इंपैक्ट आया। तो ये तीनों यहां पर टेस्टिंग होगी भारत के अंदर भी। और साथ ही साथ bharat NCAP के अंदर यह भी मैंडेटरी किया गया है कि उसके अंदर 6 एयरबैग्स होने चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल होना चाहिए, 3 पॉइंट सीट बेल्ट होना चाहिए हर एक पैसेंजर के लिए। आजकल बीच वाला जो पैसेंजर होता है, पीछे जो बीच में बैठा है थर्ड पैसेंजर, उसके लिए भी यहाँ पर सीट बेल्ट आने लग गया है सभी गाड़ियों में ऑलमोस्ट। और इसके अलावा जो, जो इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम है वो भी इंप्रूव्ड होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैंडेटरी कर दी गई हैं। जहां तक टॉप स्पीड की बात है तो यहां पर भी आप देखोगे bharat NCAP में जो फ्रंट से यहां पर क्रैश कराया जाएगा उसमें 64 माइल्स पर आवर की स्पीड होगी, साइड वाला जो टेस्टिंग होगा उसमें 50 माइल्स पर आवर, और जो पोल वाला मैंने आपको बताया, ये जो पोल वाला जो टेस्टिंग होगा इसमें जो कार की स्पीड होगी 29 माइल्स पर आवर, और उसके हिसाब से टेस्टिंग की जाएगी। मतलब कि ये ग्लोबल एनकैप के एकदम ऑलमोस्ट आपको सिमिलर मिलेगा। अब यहां पर अगर हम बात करें कौन-कौन से गाड़ियों की टेस्टिंग की जाती है, देखो यहां पर जो पेट्रोल डीजल गाड़ियां हैं वो तो है ही हैं, लेकिन आज के डेट में आपने देखा होगा ईवी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल सॉरी, तो उसका भी यहां पर टेस्टिंग होगा, सीएनजी गाड़ियों का भी टेस्टिंग होगा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, डिपेंड करता है। और साथ ही साथ अप टू 8 पैसेंजर, मतलब मैंने आपको बताया ना 3.5 टन होना चाहिए मैक्सिमम गाड़ी का वेट, और 8 पैसेंजर मैक्सिमम होने चाहिए, तो उसकी, उसकी यहां पर टेस्टिंग होगी। जो जैसे आपने देखा होगा इनोवा हो गया, ये सब गाड़ियां क्या होती हैं उसमें 8 पैसेंजर तक आ सकते हैं इंक्लूडिंग द ड्राइवर, ठीक है। अब आप ट्रक लेके आ जाओगे कि मुझे ट्रक की टेस्टिंग करनी है, तो वो अभी भारत के अंदर नहीं लाया गया है, तो ट्रक की टेस्टिंग नहीं हो सकती। फिर यहां पर रेटिंग मैंने आपको बता ही दिया कि bharat NCAP में यूनिफाइड रेटिंग होगा, अडल्ट और, अ, चिल्ड्रन के लिए अलग आपको नहीं बताया जाएगा, एक कंबाइंड स्टार दिया जाएगा। अब जहां तक कॉस्ट की बात है, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो भारत के अंदर कोई मारुति सुजुकी की कोई गाड़ी है, ठीक है, अ, अ, या फिर महिंद्रा की कोई गाड़ी है, भारत के अंदर मैन्युफैक्चर हुई। अब आप चाहते हो, अब आज के डेट में क्या है, लोग काफी विश्वास करने लगे हैं कि क्या उसकी क्रैश टेस्टिंग कराई गई है कि नहीं कराई गई है। तो मान लो मारुति सुजुकी और महिंद्रा अगर ये अपनी गाड़ी की टेस्टिंग कराना चाहते हैं तो वो उनको अभी तक क्या करना पड़ता था, अपनी गाड़ी को फॉरेन भेजना होता था, विदेश भेजना होता था और वहां पर उनको ढाई करोड़ रुपए देने होते थे और तब जाकर उनकी टेस्टिंग कराई जाती थी। आपको पता है भारत के अंदर ये जो फैसिलिटी लाई जा रही है इसमें सिर्फ साठ लाख रुपए में यहां पर टेस्टिंग कराई जाएगी, ये Nitin Gadkari जी का कहना था। तो कॉस्ट भी कम हो जाएगा और इसकी वजह से ज्यादातर जो कार मैन्युफैक्चरर्स हैं अपने सभी मॉडल्स की टेस्टिंग कराएंगे और उसका सही जो, जो परिणाम है वो लोगों तक पहुंच पाएगा। अब कंक्लूजन क्या निकलता है यहां पर इन सारी चीजों को देखते हुए, देखो जैसे जैसे डिमांड बढ़ती जा रही है सेफर कार्स की, यहां पर जो कार मैन्युफैक्चरर्स हैं वो और ज्यादा चाहते हैं कि यहां पर अपने गाड़ियों को टेस्टिंग कराया जाए, क्रैश टेस्टिंग कराया जाए ताकि कस्टमर्स का भरोसा जीता जाए। और इसके साथ साथ मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अगर इसकी टेस्टिंग भारत में होगी तो हम ज़्यादा से ज़्यादा इसको एक्सपोर्ट कर पाएंगे, एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ जाएगा। प्रेजेंट अगर आप देखोगे तो भारत दुनिया में थर्ड लार्जेस्ट कार मार्केट है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही वेलकम स्टेप है इसको लाना। एंड देखते हैं किस तरह से ये इंप्लीमेंट होता है। एंड आई होप कि आपको इस वीडियो में सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, व्हील बेस, क्या आपको पता है कि wheel base of a vehicle ये किसको कहते हैं? ये चार ऑप्शन है, इसको ध्यान से पढ़िएगा, बहुत से लोगों को शायद नहीं पता होगा। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया UPSC की अगर आप तैयारी करो, just use the code Ankit live to get maximum discount. कोई भी आपको बैच चाहिए। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।